नमस्कार, दा वॉल्ड एडुकेशन रिसंच के इलेक्ट्रो भंवेथिक प्लास में मैं आप सब का हादी के विलंदन स्वालगत करता हूं है इस में हमनों हिंदि उल्यक्त मिडियम जो इस है जो मेडी सिरे जिसका नाल है लिप्वित्य संरे और सरोपलों जो इस problem काफि समानता है और इस समानता को समझना आपके लिए काफी बाशबनी कि क्योंकि सबसे पहले पार्थंπει कोई मेडिसीन कढ़ते हैं तो मेडीसीन में पहला मेडिशीन आता golden नहींते स्टरेट मिक्टिशन आगजे से लशिक सन स्थान पॉड़ और रख करता है उसी तरीक्शीति क्यों कर लेकिन थोरों का काम प्लय कंपलता है कि सबसे पहले आपने डिव को पढ़ा प्रूम के पहले तो तो आप यह भी पढ़ने और बढ़िया से ल्याद करिए कि यह लसिक संस्थान में लसिक बनाने वाले अवयवों पर काम दबता है को जो पहले आपने स्टेट मीटेल को पढ़ा था जमकि आज जो मैं बता रहा हूं लिंफ मीटेल लिंफ हैटी को इसका काम लसिक संस्थान में उत्पन जो दोस है उसको दूर कर सुचानु रूप्थे-सुब्वस्थित तरीते से संचानित खबने ता काम है तो यह क्लियर हो गया कि दोनों सभी ब्लड और लिंफ दोनों पर काम करता है लसिक संस्थान पर काम करता है लेकिन दोनों का काम अलग अलग है इस्टेट मिटेर लसिक संस्थान पर काम करता है तो वह काम इस तरीके से करता है कि वह लसिक बनाने वाले वाले वह पर काम करता है और लिंफ हैटि उसमें उत्पन दोस को दूर करने के लिए काम करता है दोनों का काम अलग हो गया लेकिन काम दोनों नसिप पर ही करता है अब आए ग्रंधियों में जब सूजन होती है तो ग्रंचियों के सुजन को दूर करता है तो ग्रंचियों को सुजन को दूर करने के लिए लिंप मेटल है लिंप एक और सुजन जब हो जाता है तो स्राव बाधिक हो जाते हैं रूप जाते हैं बेल्य हो जाते हैं पसीना बढन्या सेमस्या होते हैं आच से कीछी नहीं नहीं स्टेंगा जो निकलते हैं। कान से घंट की समस्या जो स्स्राव है जो खोड़ बन करके इसे लगता है वह क्लेर नहीं होगा आपके बांदे से पसीना नहीं है नहीं सब्सक्राइब किसी प्रकार रहे कि Aí तो क्या कर दबा मुत जबा इसी निसमें और लूख गया है अभान्जसे ठाभ तो आत्म चपा रहे हैं कि तो स्राव को क्या करता है और जो आपके स्राव की प्रक्रिया है उसको सुचार रूप से संचालित करें अब लसिक की जो अवशक्ता है पर बात करते हैं लसिक में और बहुत बड़ी बात की आपके स्रें में जैसे क्या आक तक सब्सक्राइब बनाते हैं चलता है की जोला कर IP explained होतक है नहीं लेकिन वह लेकिन रिक शुम जाता हो लेके मिमार को प्रषा में केका इता हुए आख है तो यह फंता है कि और रिमार्ट पिरखना कि सरीर कि प्रवास्तों पुष्ञीड किसी कि प्रवास्तों तो पसीना नहीं मिकलेगा तो इन्फेक्षिन होगा चल्मनों होगी और तुझमी जैसे समस्यां होती है परतोर जैसा समस्यां होता है उस तरीके की बहुत सारी समस्यां होती है उसको यह दूर करता है लिए इसके जो इस अवसाधी के इस पहती के निर्मादा डाचर कांट शीर मेंटि शाहर ने पहले जब सुनू किया था साथ इसका ब्रमु पर ये परियों करते है और सिसके लिए चाहिक खमप्रेस के निपेना है या अन्द्र के ने दृवह 54 ने लगा कि इस पर जब रिसर्ट हुआ झायां उस पर इसका है जो और खाल जिए मुसेंश real देखा देखा जए और या वाइड ब्लड जो WBC है उस WBC को संतुलित करने का बहुत उसकर प्रभाव इसका विसेश दिए तो ब्रह्म प्रयोग के साथ आंत्रिक प्रयोग भी शुरू हुआ आपके सरीर में WBC का पहुत पड़ा महत्व है इसके बारे में थोड़ा सामनों चर्चा करने फिजियो रोजी जब हम लोग पढ़ते हैं तो उसमें क्या कहता है कि WBC आपके सरीर में बिल्कुल जेना की तरह अत्यानात रहता है किसी बाहरी विसाडू या किसी प्रकार की बाह हैं यह करदेता है आपके सरीर को रोग नुवत रवता है लेकिन ध्याना एंगा है स्वेट रट जिस्कों बोलते हैं वो इस पना पूजिअला तो यह तो क्या है कि क्या है डावलू पिसी को सम्तूरित करता है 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 अगर बढ़ा है गटा है तो यह डremmy कर देगा है यह KCV is कि बिषयेसड प्रभाभ का ि को ओधा दे कि इसमें बिन बिन प्रकार की बीमारियां बिसीट में लशिक शंसाइल से संपतिक इस आप आपके रस्त में किसी प्रकायर की दोस्तिपन हो जाती है आपके सलीव में तो इस दोस्त को दूर करने के लिए यह श्रवाऊ सदी है कही बाउकेज है उसके मादियम से मिलगी आ जाता है आप ऑफ कही लिगोरीया का प्रॉब्लेम जो है आ निया काभुसा दरी समयान उस समया की समस्या में पता है कि संख्या का होती है है कि आपके से द्धमीर कि मात्र अधिक जुआ है ! यूडिकी मात्रlor पड़ जाते है तो soluć में ड़गते हैं रुखे में जुआ है समस्या और ने करने क्षाह रखता है ये दूब करने का चंता रगता है दूर करता है को दवा तो लिंपमिट इसलिए इस ग्रूप की जो दवा है उसके साथ पड़र सही तरीकिसी लिंप्वाइटिक लिंपमिट टेल की दवा का इस्तिमाल किया जाता है तो सुभाविन बात है कि अगर लसिक से संब्दिक किसी प्रकार की समस्या से अगर परिशान साथ है मरीज तो उसे ख्लिक किया सकता है कोछ-कुछ इस्टम में शोंकि एश्ट्रोफॉलस की कुछ कंपाउंड जो मेडिसिन मिक्स करके बनाई जाती है तो उस मेडिसिन की कुछ प्लांट इसमें भी डाले गए हैं जिसके चलते इस मेडिसिन का सिंगल इस्तेमाल करने से आधुलिक प्राक्रिस्टर लोग या कुछ वैसे पिसे क्लिपसट लोग है जो उनका अपना स्पेसल कुछ रिसर्च होता होता हमाता है कि जहां सिंगल मेडिसिंग ल1 काम करें या रिक है वहां चार चार मेडिसिंग उसी में इंक्लूड करके और उसपो चलाते हैं कर अपने प्राइटिस है लेकिन लिफ मीट इनका अगर सिंगल वह सदी भी आप प्रयोग करते हैं और रसिक में किसी प्रगाय की दोस्थ है तो अब भावी बाध है कि ऐन स्रीज की जितनी भी मेडिसिप हम लोग ने प्राइटिस में किया है और देखा है पुराणा सब्सक् नोग के आदिशाख दवा चलाने का जो सिस्टम है किसमें हम दवा एंटी में डे किसमें डाइवूसन में दे कौन लाइटर डाइवूसन इस्तिमाल किया जा सकता है या कौन सी पोटेंशी दिया जा यह चिप्सक के सूज भूज के उपर ने भर करता है और इसका कापी लोगों को लाब मिला और सब्सक्राइब को अम लोगों ने ठीक किया फॉर्वंदिक भूसारी समस्यां जाती है और वह इंग मासी धर्ब में जो समस्या आती है पेटि में दर दो गारा पिंडू में दो गला रहना बहुन साहिसारी समस्या जिसको के साथ 2 के स ठीक हो गया और एक महीने के अंतर ठीक है जब कि उनको सर्जली कराने के इस्थीदी थी तो बहुत को डिपेंड करता है कि आप इपली कितना इलेक्टरों में पहतिक में इसीस्टम को जाते हैं यह वैसी कोई में में इस दुनिया में बनी है जिसके बारे में इसी भाग्जान लिए कि खलाना है और खलाना रोग में दे दिया जाता नहीं तो दवा दुकान से लाने वाले और उसकी जू बरतमानी स्धीतिया उसको समझ करते, और किस दवार को देना है इसका चायन करते है, अत्तम किसी भी दवार को इस्तिमाल किया जाता है। इसलिए सभी दवा परणिखा होता है जो लोग इस चीज को नहीं समझते हैं वो मेडिकल दुकान से तो दवा लेहीं लेते हैं आपको में मैं यह कहूँगा कि अगर अगर वास्तों में अपने ट्रीटमेंट के लिए ले रहें तो या तो इस बवस्था को आप समझें पढ़ें और नहीं तो जो आज पास लेक्ट्रों में पैठिक चिकिचक हैं उनसे मिले उनसे प्राभर्स ले और आप भी इस के बारे म आपके प्राकर्त के मुताबिक यह निर्धायत करते हैं कि आपको कौन सी दवा किस पावर में किस प्रोटेंशी में दिया जाएगा चिकिचकों सभी मैं यह कहना चाहूंगा इसलिए जान लेने से नहीं होगा कि लिए जो आउसधिया है या स्टेट मिटेर या जो भी इले जब आप दवा का प्रयोग का सिस्टम जाने है सिधान्त को जाने है तभी आप लेक्टरों में पहती कि चिकिचक बन सकते हैं यह कोई जरूर नहीं है कि आप कौन सा भासा भोते हैं जिस भासा में आप जानना चाहें समझना चाहें मरीज को जिस भासा में आप समझें और और दवार को आप जीजवासा में समझें। शमज करके बूज करके और तम उसका इलाज करें। आपको सब्धता मिलेगी इलेक्ट्रोहूंयोपेथिक यह कैसी पद्द्दी है जो संपूल्ण मिमारियों का इलाज है और अपने आप में यह कूल पद्द्दती है। और 100% हर्वल है मैं हर वीडियो में आप सब को बताने का या प्रयास करता हूं यह 100% हर्वल है यह आसूद जल में बना जाता है जिसको डिस्टिल्वाइटर बोलते हैं इसका कोई दूस्परिणाम नहीं हुए आपके सरीर में जातर के अधरीको या फूट सिप्लिमिंट के रूप में ही काम करेगा लेगिन दवा तो दवा है किसी दवा का इस्तिमाल तभी आप करें जब आपके सिस्टम के मुताबिक आपके रोग के मुताबिक वह दवा मैच करणा है हम लोग अगले वीडियो में मिलेगे तो बात करेंगे कि लिंप मिटेल में जो दो क्या लлов और एक डू है किस तरीके से गंजापन जू करने के लिए कंम करता है या जोंकिट परकाम करता है इस तरीके से लोग में काम करता है चमडा काम करता है कई से पर नौदि करता है से ये शिलेकर पर शक्विन्स 34bras करता है किसे पागरपन परकाम करता है और किस तरीके से इंपोटेंसी मन पूर सकता परकाम करता है और किस तरीके से जो समय बादगर के बुखार आता है अभिनाम तो उसक तरीके से किस विमारी परकाम करता है अगले वीडियो में बात करेंगे लेकिन अभी हमारा प्रयास है क हम आप समको यह बताने का प्रयास करें कि फैरे इलेक्ट्रों में फैठिक में जितनी भी स्रीज बनाई गई है उस्रीज के विसेश्था के बारे में आपको अभी बता रहा हूं और अगर आप पूर्ण लूप से अच्छे तरीकिसे वीडियो को देखेंगे समझेंगे क्लास को अटेल करेंगे समय निकाव करके एक बार के मंदले सो बार वीडियो को देखिए और समझें तो मैं आसा करता हूं कि आप अच्छे पूसर चिकित सक बन पाईए फिर मिरते हैं तब तक के लिए दीजिए इजाज़त नमस्कार जाहिए जाबार